हाय, सो आज है हमारा Engineering Counselling का डे नंबर 14 एंड आज के इस video में हम सारा फॉर्म भरेंगे लाइव स्टेप बाय स्टेप। जिन लोगों का आधार कार्ड में प्रॉब्लम है, नाम में प्रॉब्लम है, माइनॉरिटी समझ में नहीं आ रहा है, linguistic minority, income certificate, E W S, document, सारा का सारा चीज़ें यहाँ पर हम कवर करने वाले हैं। 95% ऑफ द फॉर्म कोई भी इंसान भर सकता है बिना किसी डिटेल्स के। इंग्लिश सब रीड करके ट्रांसलेट करके भर सकते हैं, बट 5% चीज़ें ऐसी हैं जो video देखने के और लाइव सब समझने के बाद ही समझेगा। और वो एक ही चीज़ होती है जो बस सारी चीज़ें बिगाड़ देती है, तो वो एक चीज़ के लिए पूरा video एंड तक देखना, भले स्पीड को बढ़ा के देखो, डजेंट मैटर्स। स्टार्ट करते हैं इस video को। स्टार्ट करने से पहले बता दूं, पिछले 2 सालों में तो सारा प्रोसेस ऑनलाइन ही हुआ है, इस साल ऑनलाइन भी है प्लस ऑफलाइन भी है, यानी कि ये फॉर्म भरने के बाद आपको जाना है एफसी, ओके, जिसको हम कहते हैं फैसिलिटेशन सेंटर। फैसिलिटेशन सेंटर का मतलब होता है जो आपके Engineering कॉलेजेस हैं। अभी फैसिलिटेशन सेंटर एफसी पता कैसे चले कौन है कहाँ पर है, तो जो भी Engineering कॉलेजेस होते हैं अच्छे लेवल के, सब एफसी सेंटर भी होते हैं। एफसी सेंटर का मतलब है जस्ट एक डिपार्टमेंट होता है जो डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करता है। तो यहाँ पे आप लोग को पता होगा, जैसे मोबाइल के ब्राउज़र से आप लोग देख रहे हो तो सर्च बटन आता है सेटिंग्स में, तो सेटिंग्स में सर्च बटन में जाके जो भी आपको शहर में आप रहते हो जस्ट उसका सर्च कर दो, आपको पता चल जाएगा कौन सा आसपास का कॉलेज यहाँ पे एफसी सेंटर है। अब ऐसा नहीं समझना जहाँ पे वेरिफिकेशन कराया वहीं पे एडमिशन होगा, नहीं, नहीं, पूरे महाराष्ट्र में कहीं पर भी आप जा सकते हो। तो फॉर्म भरने के बाद आपको यहाँ पर एफसी सेंटर में जाना है। मैं तो कहूँगा फॉर्म में सबमिट बटन दबाओ ही नहीं, एफसी सेंटर में जाओ, वहाँ पे भी डॉक्यूमेंट्स दिखा दो एंड then submit button दबाओ। सबमिट बटन दबाने की घाई मत करना, सबमिट बटन आपने दबा दिया फिर वो री एडिट्स एंड वो सब बहुत प्रॉब्लम हो जाता है। चलिए, तो इतना तो कंफर्म है कि एफसी सेंटर आपको जाना पड़ेगा फॉर्म भरने के बाद। ओके, आते हैं अब फाइनली फॉर्म फिलिंग के प्रोसेस पे। स्टार्ट करते हैं फॉर्म फिलिंग का हम प्रोसेस। चैनल को सब्सक्राइब फॉर श्योर करके रखो, ये हमारा थर्टींथ डे है। ऐसे करते करते जिस जब तक आप कॉलेज नहीं जाते हो तब तक हमारी ये सीरीज़ यहाँ पे चलती रहेगी। अगर आप डेट्स की भी बात करो तो यहाँ पे लिखा है कि खिंच खिंच के काफ़ी चीज़ें 17 नवंबर तक यहाँ पर चलेंगी। 17 नवंबर तक आपका एडमिशन का प्रोसेस चलेगा और 17 नवंबर तक मेरी Engineering की बैचेस में 50% सिलेबस 2 सब्जेक्ट्स का हो जाएगा। तो अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो most welcome to the batch, details description में है। स्टार्ट करते हैं यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन का process. Have you appeared for MHTCET 2022? Yes.
अब कोई लोग बोलेंगे सर मैं तो ड्रॉपर हूँ, मैं तो रिपीटर हूँ, सर मैं रिपीटर हूँ तो मैं नो करता हूँ, मैं 2021 की रिजल्ट यूज़ करता हूँ, नहीं चलेगा। ये नो ऑप्शन उन लोगों के लिए है जो लोग उन्हें जेई के थ्रू अटेम्प्ट करना चाहते हैं। मतलब जो लोग सिर्फ जेई के थ्रू अटेम्प्ट करना चाहते हैं, सिर्फ और सिर्फ नो ऑप्शन उनके लिए वैलिड है, बाकी सबको यहाँ पर येस ऑप्शन ही टिक करना है। MHTCET application number, जो भी आपका हॉल टिकट है उसके बॉटम राइट में आपका एप्लीकेशन नंबर है, क्लियर वर्ड्स में लिखा है एप्लीकेशन नंबर, कुछ ऐसा दिखता होगा। MHTCET roll number, so roll number आपका टॉप लेफ्ट में आपका रोल नंबर आ जाता है, सो रोल नंबर आपका कुछ ऐसा दिखता होगा। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डालिए, सीधा आपका चेक सीईटी डिटेल्स, आपकी रिजल्ट आ जाएगी। पीसीएम इनका परसेंटाइल आएगा, एज वेल एज आपका यहाँ पर पूरा का पूरा एग्रीगेट परसेंटाइल आएगा। यहाँ पर लिखा है इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन, इनको कोई भी ध्यान नहीं देता है, बट मैं दो चीज़ें आपको बता दूं। जब हॉल टिकट, जब स्कोर कार्ड रिलीज हुआ था, इतने सारे मैसेजेस मुझे आए, सर हमको तो कुछ याद ही नहीं है हमारा, <laughs> ना एप्लीकेशन आईडी याद है, ना रोल नंबर याद है, कुछ भी याद नहीं है। तो मैंने बोला क्यों? बोला मोबाइल खाली कर दिया। मैंने बोला हॉल टिकट की प्रिंट, बोला वो तो पता नहीं कहाँ गई। सो ऐसा ही यहाँ पर भी होता है, बोलते हैं सर रजिस्ट्रेशन नंबर मैं तो भूल गया, सर मैंने ना टेक्स्ट मैसेजेस सारे डिलीट कर दिए, ऐसा नहीं चलेगा। दिस इज फर्स्ट थिंग, ये तो बहुत छोटी प्रॉब्लम थी। सेकंड प्रॉब्लम, एक मेरा ही स्टूडेंट था, फॉर्म बंद होने के एक दिन पहले उसका मोबाइल चोरी हो गया। मोबाइल चोरी हो गया, उसमें ओटीपी आने वाली थी, अभी उसके पास सिम कार्ड ही नहीं था, ओटीपी कहाँ से आए? और जो भी डिटेल्स थी वो भी सब फ़ोन के अंदर थी, फ़ोन एक दिन पहले एग्जैक्टली चोरी हो गया। देन ट्विटर के ट्रेंड चलाए थे, ट्विटर पे ट्रेंड कराते कराते उसको हमने कराया था, बट बहुत वो रेयर केस था, बट स्टिल ऐसी चीज़ें भी होती हैं। चलिए अब यहाँ पर हम डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, चेक सी टी डिटेल्स करेंगे एंड बढ़ेंगे यहाँ पर थोड़ा सा आगे की तरफ। तो यहाँ पर डिटेल्स डालने के बाद सेव एंड प्रोसीड ऑप्शन आ चुका है, तो चलिए करते हैं सेव एंड प्रोसीड। यहाँ पर अब खुल चुका है फाइनली आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म। ओके, सारा रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपके सामने यहाँ पे तैयार है ना। अब इसी रजिस्ट्रेशन फॉर्म को हमें यहाँ पर भरना है। अब एक एक चीज़ ध्यान ध्यान से समझते जाना, देखने में सिंपल है बट ऐसी मिस्टेक कर देते हो ना पता भी नहीं चलता है। <laughs> Candidates full name as appeared on HSC marksheet, red colour में पर्पसली दिया है, कोई भी चीज़ रेड कलर में नहीं है, ध्यान से देखो। हाँ, नोट करके है, जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है रेड कलर में है, क्लियर कट दिया है, जैसे जैसे एचएससी मार्कशीट पे है वैसा ही करना है। एचएससी मार्कशीट में मेरी लेकर बैठा हूँ, मेरे एचएससी मार्कशीट पे सरनेम पहले, फिर नाम, फिर फादर्स नेम है, तो मैं वैसा ही यहाँ पे डालूंगा जैसे मार्कशीट पे है। ओके, अब यहाँ पर आ जाएंगे कुछ लोग, उप्स कैप्स लॉक चालू, यहाँ पर आ जाएंगे कुछ लोग कि सर हमारा तो मिस्टेक है, हमारा तो यहाँ पर ऐसा है, वहाँ वैसा है, आधार कार्ड पे कुछ ये है, वहाँ पर ऐसा है। मैं आपको बता दूँ, आधार कार्ड पूरे प्रोसेस में, पूरे रजिस्ट्रेशन फॉर्म में लगेगा ही नहीं।
लाइव आप देखना, आधार कार्ड कहीं पे भी पूछा ही नहीं है, सो आधार कार्ड के साथ तो कंपेयर मत करो। हाँ, आपका गलत है, नाम ही गलत है, एचएससी पे आया ही गलत प्रिंट होके है, तो एफिडेविट बनवा सकते हो, एफिडेविट सबमिट कर सकते हैं। अब सवाल आएगा सर एफिडेविट कहाँ से बनता है? तहसीलदार office, T A H S I L D A R search करो अपने शहर की तहसीलदार ऑफिस कहाँ से है, तो वहाँ से एफिडेविट बनवा के आप काम कर सकते हो। Okay, so candidates full name as appeared on the HSC marksheet, HSC marksheet पे जैसा है। अब देखो ऑर्डर वॉर्डर का टेंशन ही नहीं लेना है। करीबन तीन सौ साढ़े तीन सौ मैसेज वही थे सर, आधार कार्ड पे एबीसी है, वहाँ पर सीबीए ऑर्डर है, सो कुछ भी नहीं। फादर्स नेम, फादर्स नेम जितना पूछा है उतना डालो। अब कुछ लोग बोलेंगे सर पूरा नाम डालें फादर्स का, क्यों डालना है? <laughs> पूरा नाम डालोगे हो सकता है कुछ मिस्टेक कर दो, पूरा नाम डालोगे हो सकता है, हमारे फादर्स के टाइम पे तो बहुत मिस्टेक होती थी, हो सकता है आपके फादर का राशन कार्ड में अलग हो, आधार में अलग हो, किधर और अलग हो, मत करो, जितना पूछा है उतना डालो। फादर्स नेम, मदर्स नेम भी यहाँ पे डालेंगे। चलिए जितना पूछा है उतना, फुल फुल नेम मत डालो, probability more knowledge more problem, no knowledge no problem. <laughs> जितना ज़्यादा डालोगे प्रॉब्लम भी ज़्यादा होगी। जेंडर, सो अभी 2022 है तो तीन ही जेंडर आ रहे हैं, धीरे धीरे तो बाप रे भरने वाले हैं, this is for sure. Date of birth, पहले ईयर से स्टार्ट करो। अगर आप पहले ही यहाँ पर मंथ, अ, डेट डाल दोगे ना वो ऑटोमेटिकली सबमिट हो जाएगा। पहले ईयर से स्टार्ट करो, जो भी आपका ईयर है। सो मेजोरिटी लोग यहाँ पे आप में से दो सौ, दो हज़ार चार में पैदा हुए हो, ओके, सो वैसा ही कुछ जैसा भी आपको लग रहा है आप डाल सकते हो। सो डेट मेरी थर्ड दिसंबर है, ईयर मैं अभी क्या करूँ, कौन सा डालूँ, जज करोगे आप लोग, सच बता दिया तो। चलो दिल तो जवान है, अभी का ही डाल देते हैं। <laughs> दिल तो जवान है वैसे भी। चलिए रिलीजन, अब रिलीजन के बेसिस पे यहाँ पे सिलेक्ट होती है रिलीजियस माइनॉरिटी। तो अगेन रिलीजन भी संभाल के डालना। देखो हिंदू रिलीजन के अंदर बहुत सारे सब रिलीजन्स हैं, सब रिलीजन्स मतलब सब कास्टिस हैं, राइट। तो वो कास्टिस अगर है तो ध्यान देना आप हिंदू के ही अंदर आते हो। काफ़ी लोग ना अदर कर देते हैं, नहीं, आप हिंदू के अंदर ही अगर आपकी कास्ट है तो आपको हिंदू ही लिखना है। जो दूसरे हैं मुस्लिम, क्रिश्चियन, सिख, बुद्धिस्ट, जैन, पारसी, उन लोगों को भी ये ध्यान से डालना है, क्योंकि काफ़ी कॉलेजेस होते हैं जो यहाँ पे रिलीजियस माइनॉरिटी ऑफर करते हैं। Okay, so religious minority offer करते हैं तो वो इसी एक सेक्शन से बेस्ड है। तो यहाँ पर मैं हिंदू डाल रहा हूँ, मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है, यहाँ पे कट्टर हिंदू होना चाहिए था, बट ठीक है अभी हिंदू है सो मुझे एडजस्ट करना पड़ेगा। चलिए रीजन का बात करें, रूरल का मतलब होता है अंडर डेवलप्ड। जैसे मैं उल्हासनगर से हूँ, उल्हासनगर एक टाउन है, सो बेसिकली टाउन है तो यहाँ पे मुझे रूरल डालना पड़ेगा। मेरे पड़ोस का शहर कल्याण अर्बन सिटी है तो वहाँ पे अर्बन।
कई बार आधार कार्ड्स पे भी रूरल अर्बन लिखा रहता है, सो रूरल अर्बन का ज़्यादा टेंशन नहीं है बिलीव। तो यहाँ पर जैसा आपको लग रहा है आप रहते हो, शहर देखा है, ओके, खराबियाँ तो हर शहर में हैं, अब ऐसा मत बोलना <laughs> है ना। मुंबई में भी जो लोग, जो लोग फॉरेन होके आते हैं फिर मुंबई आते हैं बोलते हैं तो गांव है, ओके, तो वो सब चीज़ें मत करना, देखना कैसा है। तो इसमें ज़्यादा टेंशन नहीं है, वेल डेवलप्ड है, सिटी है, अर्बन, टाउन है, गांव साइड है, रूरल। चलिए एनुअल फैमिली इनकम। अब एनुअल फैमिली इनकम का जो ऑप्शन है, जो लोगों ने इनकम सर्टिफिकेट बनवाया है सिर्फ उनके लिए ही इसकी वैल्यू है, बाकी कुछ लोग किसी का भी क्रॉस चेक भी नहीं होने वाला है। आप टी एफ डब्ल्यू एस के लिए नहीं अप्लाई कर रहे हो, आप ई डब्ल्यू एस के लिए नहीं अप्लाई कर रहे हो, आपके किसी काम का ही नहीं है ये सेक्शन। ओके, सुबह सुबह कॉल आया है, आ, हे राम <laughs> भाई मुझे जीने दो थोड़ा सा प्लीज़। <laughs> चलिए <laughs> सिक्स ट्वेंटी टू, ठीक है, चलिए करता हूँ बात। So basically annual family income की अगर मैं बात करूँ, सो एनुअल फैमिली इनकम यहाँ पर हमारा जितना आपके इनकम सर्टिफिकेट में लिखा है उतना ही डालिए, ठीक है, जितना इनकम सर्टिफिकेट में लिखा है उतना ही डालिए। सो यहाँ पर जो भी रेंज है मैं आपके ऊपर यहाँ पे छोड़ देता हूँ, जितना आपके इनकम सर्टिफिकेट में है, जैसे आपके इनकम सर्टिफिकेट में है उतना आप डालो। जिन लोगों का इनकम सर्टिफिकेट है ही नहीं, लेना देना जो डालना है डालो, कोई भी क्रॉस वेरिफिकेशन नहीं होगा। माइनॉरिटी के दो प्रकार होते हैं, लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी, रिलीजियस माइनॉरिटी। यहाँ पर आएगा आपका रिलीजन माइनॉरिटी, रिलीजन में यहाँ पर आएगा आप लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी। जैसे मैं सिंधी हूँ तो कई कई कॉलेजेस में सिंधी माइनॉरिटी होती है, सिंधी कोटा होता है। एग्जाम्पल तौर पे यहाँ पर हमारा, अ, विवेकानंद कॉलेज, थदोमल कॉलेज, वो सिंधी माइनॉरिटी को रिजर्वेशन देता है। के जे सोमैया का बात करें, गुजराती है, सो गुजराती माइनॉरिटी वहाँ पर अवेलेबल होती है। सो मदर टंग में हमको यहाँ पर माइनॉरिटी, लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी के हिसाब से भरना है। काफ़ी लोगों के एलसी पे, हाँ, लीविंग सर्टिफिकेट पे हिंदी लिखा होता है, ओके, काफ़ी लोगों के लीविंग सर्टिफिकेट पे हिंदी लिखा होता है, तो अरे आप लोग हिंदी माइनॉरिटी में हो। काफ़ी लोग जैसे जो भोजपुरी हैं, है ना, एंड जो ऐसे हैं मतलब वो नॉर्थ के साइड से, उनको समझता ही नहीं है, बोलते हैं अ, मतलब भोजपुरी कहाँ है। अरे भोजपुरी वो एक्चुअली मतलब हिंदी लिखा होता है, हिंदी, हिंदी ध्यान से देखो, हिंदी माइनॉरिटी वाले इस चीज़ को गौर फरमाए, तो वो हिंदी माइनॉरिटी है। ओके, सो एलसी पे ध्यान से देखो, एलसी यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट्स आते हैं आपके, तो बेसिकली टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट पे तो नहीं रहता है, डोमिसाइल पे भी नहीं रहता है। अभी मेरे सामने एलसी पड़ा है तो मेरे एलसी पे क्लियरली सिंधी भी लिखा हुआ है, तो क्योंकि उन्होंने सिंधी लिखा है तो that's it, मेरे लिए वो वर्क कर सकता है। ओके, फर्दर मोर सवाल आते हैं, सर हम लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी कहाँ से बनवाएं, सर हम हिंदी माइनॉरिटी से हैं कहाँ से बनाएं। तहसीलदार ऑफिस, अगेन सेम आंसर जैसा ऊपर बताया था।
सो मदर टंग भी संभाल के डालना है क्योंकि लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी में मदर टंग हेल्प करेगी। एनुअल फैमिली इनकम भी संभाल के डालना है, जो भी आपकी T F W S quota beta E W S है वो हेल्प करेगा। रिलीजियस माइनॉरिटी भी संभाल के डालना है, जैसे कुछ मुस्लिम कम्युनिटी होती है, कुछ जैन कम्युनिटी, उनकी भी वहाँ पर मदद करेगी। इतना सारा डेप्थ तो ये एक छोटे से फॉर्म में है। जो लोग video देख के नहीं भरते हैं, टक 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 भर देते हैं, फिर कुछ सही कुछ गलत भी हो जाता है। एड्रेस लाइन, अपने घर का एड्रेस लिखना है तो वापस से एड्रेस वेरिफिकेशन की नौबत नहीं आती है, कोई भी सीईटी का सेल का मेंबर घर पे नहीं आता है। क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी लोग बोलते हैं सर मैं अभी यहाँ रह रहा हूँ, आधार कार्ड में ऐसा है, अभी यहाँ रह रहा हूँ, आधार कार्ड में वैसा है। मैं सलाह दूंगा जो कागज़ पे है वही डालो। एग्जाम्पल तौर पे भूतनाथ पिक्चर आपने देखी हो या कई पिक्चर, मतलब कई बार ऐसा भी होता है कि आप जिंदा हो और बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है, ओके, तो जिंदा नहीं माना जाता है। <laughs> वोटिंग के स्कैम्स ऐसे ही तो होते हैं। वोटिंग के स्कैम्स कैसे होते हैं, इंसान मर चुका है बट डेथ सर्टिफिकेट नहीं बनवाया है तो उसको जिंदा कंसीडर किया जाता है भले ही वो मर चुका है। तो बेसिकली जो चीज़ कागज़ पे है वो ज़्यादा मैटर करती है अनफॉर्चुनेटली एज़ कंपेयर टू जिंदा इंसान। तो यहाँ पे मैं सजेस्ट करूँगा कि एड्रेस लाइन जो आपकी डॉक्यूमेंट्स पे है वही लिखो, क्योंकि कोई आएगा नहीं चेक करने आप जहाँ पे अभी रह रहे हो। तो एड्रेस लाइन का ज़्यादा सीरियसली मत लो, जैसे भी आपको लिखना है आप अपने हिसाब से लिख सकते हो, दो लाइंस में लिखना। एग्जाम्पल तौर पे यहाँ पर अब मैं अपना एड्रेस नहीं बता सकता, लास्ट ईयर के video में मैंने बताया था, वहाँ पर है अभी भी मेरा एड्रेस, तो कुछ लोग सच में घर आ गए थे। <laughs> तो घर आना तो मोस्ट welcome, एकदम दिल से मिलेंगे, but still okay timing match नहीं होता है तो फिर थोड़ा सा इनसिक्योरिटी भी हो जाती है। चलिए, Gokuldham society C wing near powder गली, ओके, सो कुछ भी लिख सकते हो, मैंने बोला ना यहाँ पर कुछ टेंशन नहीं है, बट हाँ इतना ज़्यादा रैंडम मत लिखना, ओके। <laughs> चलिए, राज्य में तो कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा, महाराष्ट्र डिस्ट्रिक्ट में भी कुछ महाराष्ट्र डिस्ट्रिक्ट में भी कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा, कंफर्म होगा। तालुका में भी कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगा, आपको इजीली पता होगा। विलेज तो मैंने बताया उल्हासनगर टाउन में है तो बेसिकली उसको विलेज ही काउंट होता है। सो पिन कोड में भी यहाँ पर आप अपना पिन कोड फोर जो भी आपका है आप डाल सकते हैं डायरेक्टली। टेलीफोन नंबर में अगर टेलीफोन है तो अच्छी बात, मतलब वो भी नीड नहीं है, कुछ स्टार मार्क भी नहीं है वहाँ पर, टेलीफोन नहीं है तो सीधा प्लस नाइन वन करके आप जो भी मॉम डैड का फ़ोन नंबर है वो भी आप डाल सकते हैं। बात करें अब फाइनली रेड सेक्शन की, तो ये सेक्शन है जो सबसे ज़्यादा यहाँ पे ज़रूरी हो जाता है। ऐसा मोबाइल नंबर और ऐसी email आईडी जो थ्रू आउट द प्रोसेस आपकी एक्टिव रहे। जैसे वर्स्ट केस मैंने बता दिया, जो मैंने बताया यूट्यूब सब्सक्राइबर था, उसका फ़ोन ही चोरी हो गया एक दिन पहले, सब डिटेल्स उसमें थी, कुछ भी उसके पास नहीं था, ना ओटीपी ना email आईडी एक्सेस पासवर्ड, तो सब लोग भूल ही जाते हैं, तो मत करो ऐसी चीज़ें। चलिए यहाँ पर मैं डालता हूँ सारे मेरे ऑफिशियल नंबर्स, ओके। चलिए, सो यहाँ पर है अपना ऑफिशियल नंबर, जिनको नहीं है ये नंबर अभी नोट डाउन कर सकते हो, बट यूट्यूब के वॉल पे ओपनली अवेलेबल है। यहाँ पर हम डालते हैं हमारी ऑफिशियल email आईडी, ठीक है। उप्स, यहाँ पर कैप्स लॉक स्टार्ट हो गया, so just a second, caps lock यहाँ पर स्टार्ट हो गया।
ask@rglectures.com। Okay, यहाँ पर क्या हुआ, email आया है, कुछ हुआ क्या, ठीक है, चलिए। सो इसके बाद यहाँ पे पासवर्ड का ऑप्शन। तो जब मैंने ऐप लॉन्च किया था RG Lectures, तो काफ़ी लोग बोलते थे सर पासवर्ड का ऑप्शन आपने इतना ज़्यादा हार्ड क्यों रखा है। तो मैं उनको कहता था मेरा जो प्रोसेस है वो ओवरऑल महाराष्ट्र रजिस्टर्ड है। ओके, सो महाराष्ट्र में हर जगह वही प्रोसेस लगता है। देखो जैसे ऐप पे मेरे रूल्स लिखे हुए थे सेम रूल्स यहाँ पर भी हैं। पासवर्ड में एक कैपिटल लेटर होना चाहिए, एक स्मॉल लेटर होना चाहिए, एक नंबर होना चाहिए एंड साथ ही साथ एक सिंबल भी होना चाहिए। ओके, सो बेसिकली वही सब चीज़ें यहाँ पर भी हैं। सो अपने हिसाब से पासवर्ड बना के यहाँ पे डाल दो। एक टिप दे रहा हूँ, पासवर्ड पहले पेन पेपर पे बनाओ फिर यहाँ पे डालो, क्योंकि यहाँ पर ना वो सी वाला ऑप्शन नहीं है। तो लोग क्या करते हैं, पहली बार में पासवर्ड डाल देते हैं, पंद्रह मिनट बाद पूछो बोलते हैं अरे मैंने ये कहाँ डाला था, सिंबल कहाँ डाला था, नंबर क्या डाला था। पहले पेन पेपर पे बनाओ, पहले पासवर्ड पेन पेपर पे लिखो, फिर पासवर्ड चाहिए तो मोबाइल के नोट्स में रखो एंड then यहाँ पे लिखो, तो इजी पड़ेगा। यहाँ पे आप लिख देते हो, फिर 10-15 मिनट बाद, एक दो दिन बाद सब गायब हो जाता है। फाइनली एंटर करेंगे कैप्चा ताकि साबित हो कि मैं रोबोट नहीं हूँ, एक इंसान हूँ जिंदा। चलिए एंड फाइनली करते हैं यहाँ पे हम सेव एंड प्रोसीड। चलिए इसके बाद यहाँ पर कह रहा है कि आएगी ओटीपी, तो चलिए डालते हैं यहाँ पे हम ओटीपी। ओके, सो ओटीपी देखते हैं यहाँ पर आया क्या। सो यस, ओटीपी यहाँ पर आ चुका है। सो ओटीपी वैसे तो नहीं बतानी चाहिए, चलो बट हम डेयरिंग करते हैं, हर जगह अनाउंस कर देते हैं ओटीपी। सो यस, यहाँ पर अब हमारा एप्लीकेशन आईडी आ चुका है। कृपया करके जो भी एप्लीकेशन आईडी आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है उसको आप नोट डाउन करके रखो, क्योंकि एप्लीकेशन आईडी और जो पासवर्ड आपने बनाया, अब से ये न्यू एप्लीकेशन आईडी और ये जो न्यू पासवर्ड है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो मैं यहाँ पर खुद क्या करता हूँ, इसका एक फ़ोटो लेकर के रख देता हूँ एंड फर्दर मोर आप लोग भी कृपया करके इसको नोट डाउन करके रखें। ये कहीं पे सेव नहीं होता है, नो डाउट आपको टेक्स्ट मैसेज में आ जाता है, बट स्टिल मेजोरिटी लोग टेक्स्ट मैसेज यहाँ पे गायब कर देते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है dear so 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 person, please fill and confirm your application form at FC before last date. So ये लोग भी वही कह रहे हैं, सबमिट मत करना। मैंने भी आपको सलाह दिया था, बट अब मैसेज यहाँ पर आया है मुझे, सबमिट मत करना, ठीक है, सबमिट मत करना, please fill and confirm your application form at FC. Okay, submit करना इन्होंने नहीं लिखा है, बट इन्होंने कहा है कंफर्म करो एप्लीकेशन फॉर्म। सो मैं वही सलाह दूंगा कि सबमिट मत करो, पहले एफसी जाके देखो, ओके, फिर देखो क्या होता है वहाँ पे। सबमिट कर दिया ना, आप कुछ चेंजेस नहीं कर सकते और चीज़ें कैसे कई बार धीरे धीरे पता चलती हैं, सो रिस्क फ्री रहना ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए बढ़ते हैं आगे, proceed to complete application form की तरफ। और यहाँ पर पूछ रहा है एप्लीकेशन आईडी एंड पासवर्ड। अभी अभी हमने यहाँ पर एप्लीकेशन आईडी बना दिया था, बना दिया था मतलब जो आया था स्क्रीन पे, सो वही एप्लीकेशन आईडी यहाँ पर भी हम डालेंगे एंड साथ में डालते हैं हम यहाँ पर पासवर्ड एंड उसके बाद फिर हमारी सारी डिटेल्स यहाँ से स्टार्ट हो जाएंगी जो जो हमें भरनी है।
चलिए, सो लिखा है your application form is incomplete, please fill the complete application form and visit to nearest FC with all original documents for document verification and confirmation of your application form. So यानी कि ये पूरा प्रोसेस 2019 के पहले का है, अब से स्टार्ट हो चुका है। सो देखो ये यहाँ पर अपने को स्टेप्स हैं। ओके, सारे सारे स्टेप्स आराम से करेंगे। रजिस्ट्रेशन डिटेल्स अपने करके देखा, फिल कैंडिडेचर टाइप डिटेल्स। चलो, सो जिन्हों कैंडिडेट्स ने एसएससी एंड एचएससी या फिर जो डिप्लोमा करके अप्लाई कर रहे हैं महाराष्ट्र से किया है, ओके, तो वो महाराष्ट्र टाइप ए में आएंगे। या फिर candidate who is either domicile of Maharashtra and is born in Maharashtra, वो भी टाइप ए से आएंगे। तो यहाँ पर तो टाइप ए ही मेजोरिटी लोग होंगे। अब डोमिसाइल के टाइप समझाना तो beyond the scope of this video हो जाएगा, क्योंकि सारी चीज़ें बेसिक इंग्लिश में लिखी हैं, right. A candidate who does not fall in type A above but whose father और mother is domiciled in the state of Maharashtra and possess, तुमको मॉम और डैड का डोमिसाइल सर्टिफिकेट है तो you are Maharashtra type B. So अब यहाँ पे इतने सारे जो टाइप्स हैं तो ऐसा नहीं है कि सबका डोमिसाइल सर्टिफिकेट अलग आता है, यहाँ ये डोमिसाइल अच्छा वो डोमिसाइल अच्छा, डोमिसाइल डोमिसाइल ही रहेगा, चाहे टाइप ए हो चाहे टाइप ई हो चाहे टाइप सी हो। सो यहाँ पर आप इजीली वेरीफाई कर सकते हो, right, government employ, retired government employ, ये वाला है रिटायर्ड के लिए, ये वाला है जो एक्टिव हैं क्योंकि जिनका पोस्टिंग अलग अलग जगह पे लगता है, एंड ये वाला है Maharashtra Karnataka border and mother tongue जिनका मराठी है महाराष्ट्र तक कर्नाटका बॉर्डर से होके भी। सो यहाँ पर तो आ जाते हैं महाराष्ट्र के लोग। अब जो लोग इंडिया से हैं बट महाराष्ट्र से नहीं है सो वो आ जाते हैं ओ एम एस के अंदर। एंड फाइनली फिर जम्मू कश्मीर के जो अलग अलग कंडीशंस हैं, फॉरेन, एन आर आई एंड ऐसे सब करते करते। तो यहाँ पर डोमिसाइल के जो काउंटिंग होंगे वो होंगे टाइप ए से लेके टाइप ई तक। तो ये जो कोटा है ये डोमिसाइल ऑफ महाराष्ट्र में काउंट होगी, चाहे आप कोई भी टाइप में लाए करो। बाकी जो भी है O M S, J N K migrate, उनका अलग से कोटा होगा। जैसे ओ एम एस वालों के लिए कुछ रिजर्व सीट होती हैं, J N K foreign students, defence and वो सब चीज़ों के लिए अलग से सीट्स रहती हैं। तो ये आगे की चीज़ें उस हिसाब से होंगी। तो यहाँ पे सेकंड वाले में तो सिर्फ आपको डालना है टाइप ऑफ कैंडिडेचर। तो देखो यहाँ से हमने डाल दिया टाइप ऑफ कैंडिडेचर, करते हैं सेव एंड प्रोसीड। ठीक है, चलिए your type of Maharashtra, Maharashtra type A, select document for type A. अब यही चीज़ है जिसके ऊपर इतना सारा जंग हो रहा है यूट्यूब पे, इतनी कमेंट्स घूम रही हैं। क्लियरली देखो क्या लिखा है, या तो बर्थ दो, या तो डोमिसाइल दो, या तो एलसी दो, बात खत्म। तीनों नहीं बोला है, या तो बर्थ दो, या तो डोमिसाइल दो, या तो एलसी दो, बात खत्म। एलसी पे क्लियरली स्टेट मेंशन होना चाहिए, बर्थ सर्टिफिकेट पे तो एड्रेस रहेगा ही रहेगा, एंड डोमिसाइल का तो मतलब ये है कि आप महाराष्ट्र से हो, राइट। सो तीनों में से कुछ भी दे दो चलेगा। तो देखो क्लियरली आपके पास ऑप्शंस हैं।
तो जो है वो डालो। कुछ लोग कह रहे थे सर बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है, तो नो डाउट मैंने उनको बोला कि जल्दी नेक्स्ट जन्म ले लो, बट वो समझे ही नहीं। <laughs> नहीं, नहीं मस्ती कर रहा हूँ। सो बेसिकली डोमिसाइल यहाँ पर है, जो भी तीनों में से है आप डाल सकते हो। तो देखो डॉक्यूमेंट्स की video में मैंने स्लैश स्लैश करके दिखाया था यही चीज़, बट काफ़ी लोगों को इमेजिनेशन नहीं हो रहा था। Select district from which candidate has passed H S S C. So basically district जो भी आपकी है, जैसे मैं उल्हासनगर में ही पला बढ़ा हूँ, सो यहाँ पर थाने ही है मेरी। सिलेक्ट डिस्ट्रिक्ट फॉर, अ, मतलब हाँ एच एस सी भी थाने, एस एस सी भी थाने, सिलेक्ट तालुका, सो मेरा तो सब एक ही जन्म एक ही शहर में बीता है। फिर आ जाता है कॉन्सेप्ट ऑफ होम यूनिवर्सिटी। जब Engineering की बैच लॉन्च की थी तो मैंने कहा था जो यूनिवर्सिटी में आप रहते हो होम यूनिवर्सिटी है, एज ऑफ नाउ मेजोरिटी लोग तो वहीं पर एडमिशन लेंगे। तो सब लोग बोल रहे हैं सर ऐसा कैसा होम यूनिवर्सिटी, हमको कैसे पता चले? तो अभी पता चल जाएगा। तुम तालुका डालो, तुम डिस्ट्रिक्ट डालो, तुम्हारी होम यूनिवर्सिटी खुद ही यहाँ पर लिख के आ जाएगी। तो ऐसा नहीं है कि आप मुंबई यूनिवर्सिटी में ही एडमिशन लेते हो, बट स्टिल थोड़ी सारी चीज़ें तो यहाँ पर भी मैटर करती हैं। Select caste category which you belong to. अब कैटेगरी में जो भी आपकी कैटेगरी है आप डाल सकते हो। जैसे अगर ओपन डालूँगा सो ओपन में देखो एनुअल इन, अच्छा एनुअल इनकम ये सिलेक्टेड थी पीछे, ठीक है, सो जो हमने सिलेक्ट की थी वो यहाँ पे आ गई है। Do you want to apply for E W S? E W S का सर्टिफिकेट है तो ही अप्लाई करो, नहीं है नहीं अप्लाई करो। सर हमारे पास ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट हम बनने दिए हैं, लगभग लगभग लगता है आ जाएगा, लगता है आ जाएगा, तो येस करो। अगर तुम नहीं दे पाए तारीख तक तो फिर तुम ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाओगे नॉन ई डब्ल्यू एस। एग्जाम्पल तौर पे यहाँ पर अगर कोई कास्ट से बिलोंग करता है, समझो ले लेते हैं एन टी टू, ऐसे ही ले लेते हैं, ठीक है, ठीक है, उसके अंदर समझो ऐसे ही रैंडम ले लेते हैं, कोई इसके अंदर बिलोंग करता है। Select caste tribe validity certificate applied but not received, है ना, एंड ऐसा करते करते समझो हम कर देते हैं। एंड फाइनल लास्ट जो केस होता है, ये मैं आपको क्यों रैंडम डाल के दिखा रहा हूँ ताकि आपको नजर आए। बहुत लोग बोलते हैं ना सर हमने अप्लाई किया है, तो देखो यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर पूछ रहा है, एप्लीकेशन डेट पूछ रहा है, अथॉरिटी का नाम पूछ रहा है, तो ये सब डिटेल्स उन लोगों को आएगी जिन्होंने अप्लाई किया है। नॉन क्रीमी सर्टिफिकेट के बारे में बताना है क्या है कैसा है। तो बेसिकली यहाँ पर अगर आपका आ जाता है सर्टिफिकेट, कब, दस तारीख को? नहीं नहीं नहीं, फाइनल मेरिट लिस्ट के पहले जो डेट होती है उस डेट तक अगर आपका सर्टिफिकेट आ जाता है तो ठीक है, नहीं तो ऑटोमेटिकली आप लोगों का जो भी ये कास्ट वाले हैं ओपन के थ्रू ही अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे आपको मन कर रहा है आप कर सकते हैं। एंड ई डब्ल्यू एस अगर डाला है तो कास्ट का नाम डालो, नहीं तो फिर, अच्छा कास्ट का नाम तो वैसे भी है ही है, सो बेसिकली लिंग्विस्टिक और उसके लिए होगा। So you are required to upload the domicile slash birth slash L C आपको भरना है। सो मैंने जैसे आपको बताया। पर्सन विद डिसेबिलिटी, अगेन जो जो आपकी डिसेबिलिटी यहाँ पर है, तो उसके बाद यहाँ पर डिसेबिलिटी में आप देखोगे कि आपको कुछ कॉलम आ रहा है क्या, नहीं है, सो नॉट एप्लीकेबल। ओके, कुछ लोगों का Whatsapp मैसेज आया था सर हम डिफेंस से हैं, my grandfather was a पर्सन डिफेंस, तो बेसिकली देखो ये आपके लिए भी आ गया है यहाँ पर। तो ये वही है छोटी छोटी कोटाज एंड ऑल। ओके, तो यहाँ पे नॉट एप्लीकेबल हमारे केस में टी एफ डब्ल्यू एस के थ्रू सिलेक्ट करना है। क्या इनकम सर्टिफिकेट तैयार है? येस करो। इनकम सर्टिफिकेट मतलब सोचा है बनाने का, ऑब्वियसली बनाया होगा, डिसीजन ले लिए होंगे, दो दो महीने से वीडियोस हम बना रहे हैं। सो येस या नो आपके ऊपर है। आर यू ऑर्फन, जैसा भी है वैसा करो। Finally do you belong to minority candidate type. अब वही बात है, माइनॉरिटी के अंदर आपको यहाँ पे नो या येस ये क्रूशियल है। यहाँ पे क्या करते हैं ना काफ़ी लोग, अभी जैसे, अ, सिंधी है, सिंधी कैटेगरी मेरी, ओके, सिंधी कास्ट, तो उनको नॉलेज रहता ही नहीं है, मतलब ओके, जैसे यहाँ यूपी बिहार से आए हैं लोग, ओके, जैसे भोजपुरी या कुछ भी ऐसे रहता है, उनको नॉलेज नहीं रहता है कि यार हम कैसे अप्लाई करें, क्योंकि सब लोग बेसिकली यहाँ पर महाराष्ट्रन मेजोरिटी है, तो महाराष्ट्रन मेजोरिटी में सब लोग no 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 कर देते हैं, क्योंकि महाराष्ट्र में मा-, Marathi is the majority, right. Minority वाले ध्यान से मेरी बात को सुनो। माइनॉरिटी वाले इस video में पहले भी बताया है दो प्रकार की होती है, अभी भी बता रहा हूँ दो प्रकार की होती है, चिल-, जब से चिल्ला ही रहा हूँ, रिलीजियस भी होती है, लिंग्विस्टिक भी होती है। देखो किस में लाई कर रहे हो, है ना। अभी जैसे मैंने बताया सिंधी, सिंधी हम हैं हिंदू, बट उसके अंदर हमारी जो भाषा है वो सिंधी है। सो मैं आ गया linguistic minority. Okay, so linguistic minority में आ गया। देखो लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी में यहाँ पर मेरे पास ऑप्शन है सिंधी, है ना। भोजपुरी का करत हो ससुरा, तोहार भी ऑप्शन आ ही गया, <laughs> है ना। सो जो लोग भोजपुरी के कॉल कर रहे थे यूपी बिहार से, देखो ये आपको भरना है, राइट। सो हिंदी गुजराती, है ना, एंड गुजराती माणू ओके तमे ये भरू छे, ओके। सो जैन कच्छी जैसा भी आपका है ये भरना है। सो लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी आपका ऐसा होगा। रिलीजियस माइनॉरिटी कैसा जाएगा? रिलीजियस माइनॉरिटी अभी यहाँ पे हिंदू डाला है, सो मेरे पास यहाँ पे नहीं आ रहा है, है ना। हिंदू डाला है तो नहीं आ रहा है क्योंकि यहाँ पे हिंदू डोमिनेटिंग है। मुस्लिम डाला होता तो कुछ आता है, जैन डाला होता तो कुछ आता, ओके। सो यहाँ पर मेरे लिए तो लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी सिंधी होगी, तो यहाँ पर मैं लैंग्वेज में सिंधी डाल के आगे यहाँ पे प्रोसीड करूँगा। पहले पढ़ लेते हैं। T F W S select किया है तो मुझे इनकम सर्टिफिकेट डालना है। टी एफ डब्ल्यू एस नहीं सिलेक्ट किया होता मुझे इनकम सर्टिफिकेट नहीं देना होता। You are required to upload declaration of candidate for the respective linguistic minority और school LC having pertaining to this information. अरे मेरे स्कूल के एलसी पे क्लियरली इन्होंने सिंधी लिख दिया है, बात ही खत्म है ना, बात ही खत्म। एलसी पे लिखा रहता है, स्कूल के एलसी पे लिखा है, बात खत्म, कुछ नहीं चाहिए मुझे और, ओके, यहाँ पर कैसा लॉजिक है, यहाँ पर नहीं है स्कूल का एलसी तो फिर तहसीलदार ऑफिस में जाके बनवा लो। ओके, डॉक्यूमेंट्स को कुछ भी रहे तहसीलदार ऑफिस को घर समझो, डॉक्यूमेंट्स को एटलीस्ट इंक्वायरी तो करो ही करो। काफ़ी लोग बोलते हैं सर तहसीलदार ऑफिस में बहुत टाइम लगता है, अरे बाहर एजेंट बैठे रहते हैं, एजेंट को बोल के तो देखो सब, सब चल जाता है। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ, डालते हैं यहाँ पे दूसरी डिटेल्स। तो SSC board, Maharashtra board, passing year. Okay, so मेरा पासिंग ईयर तो बहुत पुराना है, कैसे डालूँ यहाँ पे, चलिए <laughs> कुछ भी डाल देते हैं रैंडम, क्या डाल दूँ यहाँ पे, चलो 2012 नहीं, उसमें तो दुनिया ख़त्म होने वाली, 2014 डाल देते हैं randomly. Seat number, so seat number जो भी आपका है आपको डालना है। एंड यहाँ पर एसएससी में मैथ्स की मार्क्स, हाँ मार्क्स मैं बिंदास बता सकता हूँ, मार्क्स में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। कौन सा है मेरा मार्कशीट, मार्क्स कितना आया था मैथ्स में, मेरा आया था आह, <laughs> या क्या बात है, 95। ओके चलो 95 आया था मैथ्स में आउट ऑफ 100। साइंस में कितना आया था, साइंस में मेरा यहाँ पे अच्छा था मैं तो यार पढ़ाई में <laughs> 93 आउट ऑफ 100। सो बेसिकली यहाँ पर एसएससी इंग्लिश, इंग्लिश का क्यों पूछ रहे हैं भाई, जीरो सेवेंटी नाइन ठीक है भाई, इंग्लिश में वो वैसे भी पैसेज देते थे। एंड फाइनली एसएससी का एग्रीगेट मार्क्स तो 463 आउट ऑफ 500, ठीक है। तो ये सब लिखने की नौबत नहीं आती अगर मैं एसएससी का यहाँ पे सीट नंबर डाल देता। चलो मैं एक ना मार्क्स यहाँ पे गायब करके देखता हूँ और देखता हूँ सीट नंबर डालने से कुछ फ़र्क पड़ रहा है क्या, ठीक है। देखते हैं, लेट्स चेक क्या फ़र्क पड़ता है। सो सीट नंबर यहाँ पे डालते हैं E zero six four eight two nine. Okay, so कुछ फ़र्क पड़ा क्या? आ, नहीं, मतलब मार्क्स भी डालनी पड़ रही है, ठीक है। सो ऐसा डाल देंगे, है ना, ऐसा डाल देंगे यहाँ पर मार्क्स, तो अच्छा डाल देता हूँ, नहीं तो वापस अटक जाएंगे। हे राम, चलो। सो ये एसएससी का इन्होंने मार्क्स पूछा है मेरे से। एंड अब फाइनली एलिजिबिलिटी 40%, अब ग्रुपिंग क्राइटेरिया के ऊपर ऑलरेडी वीडियोस हैं। चलो जिन लोगों को एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में अभी तक कंफ्यूज है, ग्रुपिंग क्राइटेरिया में सब वीडियोस ऑलरेडी दो दो महीने तीन तीन महीने पहले चल चुका है, आप लोग पूरा फॉर्म भरो। ओके, पूरा फॉर्म भरो, आपको लास्ट में लिख के आएगा rejected, you are not eligible. तो जिनको अभी भी कंफ्यूजन है तो आप लोग फिर रिजेक्ट, आप पूरा भर दो जो भी आपका है रियल मार्क्स, एंड फिर देख लेना। क्वालिफाइंग एग्जाम आप लोगों के लिए HSC, place of HSC board India board, Maharashtra board, दूसरा कोई है तो most welcome. HSC passing year, so यहाँ पे हम डाल देते हैं 2020 तो नहीं डाल सकते यहाँ पे, आ, क्या डालिए, चलो 14 ऊपर डाला है, ये रेफरेंस फॉर्म है वैसे भी, राइट, रेफरेंस फॉर्म है। आ, मेरा हो चुका है पढ़ाई, हाथ जोड़ा है मैंने <laughs> है ना। सो हम इस समुंदर से गुजर चुके हैं तो वापस जाने का मेरा मन नहीं है, है ना। उन्हीं गलियों में, उन्हीं रस्तों पे। चलो सो यहाँ पर मैं डाल के देखता हूँ अपना, क्योंकि अच्छा मार्क्स लाया है तो भाई दिखाने में भी कुछ प्रॉब्लम नहीं है। चलिए candidates name on H S C marksheet, अरे पहले तो डलवाया था, वापस काहे डलवा रहे हैं। चलिए सो यहाँ पे जीवानी राहुल वापस से राम, जैसे स्टार्ट किया था फॉर्म को, एच एस सी पासिंग यहाँ पे पास्ट। मार्क्स ऑब्टेन, अरे तुम रोल नंबर डलवाया डेटाबेस से ले लेते, डेटा साइंस लगा के मार्क्स। एच एस सी फिजिक्स का मार्क्स, हाय हाय रिवील करना पड़ेगा। चलो 81 out of 100, okay, but inflation apply करो इस पर। अभी ऐसा मत बोलना सर आपका 81 आया, हमारा तो इतना आया, मेरा जिस ज़माने में 81 आया ना आज वो 95 के बराबर है, तो 95 के ऊपर आया है तो मैं एक्सेप्ट करूँगा। चलो मैथ्स में 87 आउट ऑफ 100, ये तो पोल खुल रही है मेरी यहाँ पे, ओके। <laughs> एच एस सी केमिस्ट्री ठीक है, अभी क्या करें, कोई बात नहीं है, 75 आउट ऑफ 100। चलिए सब select subject in which you got maximum percentage of marks, क्या है ये भाई, ये क्या जी, ये क्या बात हुआ। Select subject in which you got maximum percentage of marks, तो यहाँ पर तो इन्होंने फिजिक्स मैथ्स केमिस्ट्री ही पूछा है, right. Select subject in which you got maximum percentage of marks, अच्छा तो फाइन, मतलब इन तीनों में से नहीं पूछा है मैक्सिमम, क्योंकि यहाँ पर ऑप्शन ही नहीं है। जो चौथा होता था बायफोकल या बायोलॉजी या समथिंग लाइक that, तो इनमें से आपको कुछ सिलेक्ट करना है। अभी हॉनेस्टली स्पीकिंग इनमें से सब्जेक्ट ही मेरा तो बायोलॉजी था, राइट, तो मैं तो डालूंगा यहाँ पे बायोलॉजी का। सो बेसिकली बायोलॉजी 84 एट, शाबाश क्या बात है। सो 84 आउट ऑफ 100। इंग्लिश में कितना, वही जो टेंथ में था, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट वही रेंज में। एंड एग्रीगेट फाइनली देखें सो 530 out of 650। Okay, so basically marks अपने को डालनी पड़ती हैं। ठीक है, ले लो डेटा भाई, ले लो सब लोग डेटा। सो चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ, सेव एंड प्रोसीड करते हैं। Have you appeared for JEE main conducted by NTA? अगर येस करता हूँ तो एप्लीकेशन नंबर डीओबी डालेंगे, यहाँ पे डेटा आ जाएगी। अभी मेरे पास जेई का कुछ भी डेटा नहीं है सो मैं नहीं डालता हूँ, सो नो करके प्रोसीड करूँ। फोटोग्राफ और सिग्नेचर यहाँ पे डालना है। अब फोटोग्राफ और सिग्नेचर आप कोई भी चीज़ डाल सकते हैं, ओके, सो कुछ भी आप डाल सकते हो, ज़्यादा टेंशन की ऐसा बात नहीं है। सो मैं मेरे डाउनलोड्स में जाता हूँ, ओके, चलिए थंबनेल डाल, अरे तुम्हारा फ़ोटो डाल देते हैं, चलो <laughs> तुम्हारा फॉर्म भर देते हैं यहाँ पे। चलिए अपलोड कर देते हैं। सो अपलोड हो भी गया, क्या बात है। <laughs> डर जाएंगे सीईटी सेल वाले के, बोले अरे ये क्या है इतने जनों का साथ में। <laughs> चलिए साइन में क्या करें, साइन साइन साइन, अच्छा ये आप लोग, ये आप लोगों की फ़ोटो है बाय the way, okay. देखो मेरा गैलरी आप लोगों से भरा हुआ है, है ना, अपना मानता हूँ तुम लोगों को, ठीक है। चलिए <laughs> सो बेसिकली यहाँ पर सिग्नेचर में भी अपन डाल देते हैं वही कि फॉर्म कौन सा भरना है। चलिए करते हैं यहाँ पे सेव एंड प्रोसीड। जिन लोगों को प्रॉब्लम आएगा साइज़ में, देखो यहाँ पर बहुत सारे इश्यूज आने वाले हैं आपको साइज़ से रिलेटेड, ओके। ये डायमेंशन होना चाहिए, उतना डायमेंशन होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, तो एटलीस्ट आप लोग थोड़ा सा संभालना, ओके। ऐसा मत कर देना पलंग पे फोटो रख के डाल दिया, अभी उस दिन मैंने बोला था ना अपना फ़ोटो भेजो, तो काफ़ी लोगों ने पलंग पे अपना पासपोर्ट साइज फ़ोटो रख के उसका फ़ोटो खींच के भेजा है। ऐसा मत करो। <laughs> 2022 चल रहा है, राइट, है ना। चलिए, सो बेसिकली यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, समझो अपने को किसी का साइज़ यहाँ पे कम करना है, ओके, किसी का साइज़ यहाँ पे क्या करना है, कम करना है। मैं पूरा डेटा कैसे दिखा रहा हूँ इतना बिंदास, मुझे भी नहीं समझ रहा है। चलो इस फोटो का समझो साइज़ अपने को यहाँ पे कम करना है, तो क्या करने का, राइट क्लिक में जाने का, करने का ओपन विथ पेंट। ओके, जो लोग मोबाइल से कर रहे हैं, मोबाइल में तो सीधे एंड्रॉयड ऐप्स हैं। यहाँ पे कैसे करने का, करने का open with paint. Okay, so paint हर एक के में रहता ही है, और यहाँ पे देखो ऑप्शन है रीसाइज का। ओके, सो रीसाइज में पिक्सल्स कम कर देने का। अभी इधर 1900 पिक्सल दिखा रहा है तो मैं कर दूंगा 500 पिक्सल, ऑटोमेटिकली साइज भी कम हो जाएगी, डायमेंशंस भी कम हो जाएंगे, एमबी भी सेटिस्फाइड हो जाएगी, तो वो फोटो फिर आप डाल सकते हो, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे सिग्नेचर का शायद से डायमेंशन अलग है। ओके, नहीं डायमेंशन तो लिखे हुए हैं, खैर कोई टेंशन की बात नहीं है, सिग्नेचर आया इस वे में है। चलिए फाइनली आ गया यही पेज जिसका आप लोग वेट कर रहे थे। तो ध्यान से देखो, ये पेज का जो मीनिंग है वो हर एक के लिए अलग आएगा। जिन्होंने जे डबल ई के लिए अप्लाई किया है उनको जेई का डालना पड़ेगा, जिन्होंने T F W S, E W S के लिए अप्लाई ही नहीं किया उनको इनकम सर्टिफिकेट आएगा ही नहीं। सो ध्यान से देखो, डॉक्यूमेंट्स का पेज जो है वो सबके लिए अलग अलग है, राइट। सबके लिए क्या है, सबके लिए अलग अलग है। ओके, चलिए आइए समझाता हूँ क्या क्या मीनिंग है। Certificate of Indian nationality in the name of candidate, ओहो domicile certificate of candidate showing his और हर डोमिसाइल। तो पहले नीचे से स्टार्ट करते हैं, domicile certificate. So domicile certificate यहाँ पर आपको प्रॉपरली मिलता है, जैसा मेरा यहाँ पे डोमिसाइल पड़ा है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट तहसीलदार ऑफिस, है ना। सो ये सी हो गया डोमिसाइल सर्टिफिकेट। इनकम सर्टिफिकेट अगर अगर अगेन आपके पास मिलेगा तहसीलदार ऑफिस से, जैसा आपने बनवाया रहेगा। लिंग्विस्टिक वाला सर्टिफिकेट, लिंग्विस्टिक या रिलीजन वाला, राइट। अगर रिलीजन से हो सो रिलीजन वाला, लिंग्विस्टिक से हो सो लिंग्विस्टिक वाला। तो जैसे हमने पीछे देखा कि मैंने आपको बताया एलसी के ऊपर ही मदर टंग लिखी है, तो वो भी इन्होंने बोला है चलेगा। School leaving certificate having information pertaining to religion और मदर टंग। नहीं है एलसी पे कुछ भी धर्म नहीं लिख के दिया है, कुछ भी लैंग्वेज नहीं लिख के दिया है, तहसीलदार ऑफिस से बनवा लो, ओके, बन जाएगा इसी। Statement of marks for SSC, SSC का जो मार्कशीट है वो आपको यहाँ पर डालना है। Statements of marks for HSC, HSC का जो मार्कशीट है आपको डालना है। Score card of MHTCET 2022, वो तो आपने डाउनलोड ही ऑनलाइन किया था। सो नीचे वाले सारी चीज़ें देखें तो नीचे वाली सारी चीज़ें सॉर्टेड हैं। अब ऊपर वाला देखते हैं, सर्टिफिकेट ऑफ इंडियन नेशनैलिटी क्या है।
लिखा है क्लियरली। ओके, क्या है which is usually present issued by tehsildar. बोला मैं तहसीलदार ऑफिस जाके बैठ जाओ एक दिन, सारे डॉक्यूमेंट्स बन जाएंगे। अ, क्या क्या लगता है इसमें? स्कूल एलसी हो सकता है जिसमें इंडियन लिखा हो। सो एक मिनट में वापस से अपना एलसी ले लेता हूँ, देख लेता हूँ कुछ लिख के दिया है क्या स्कूल वालों ने। <laughs> स्कूल की याद आ गई इतने सालों बाद। तो मेरे स्कूल एलसी पे तो इंडियन नहीं लिखा है, ठीक है, मेरे स्कूल एलसी पे इंडियन कहीं नहीं लिखा है, मेरे में सिर्फ हिंदू और सिंधी लिखा है। चलिए, तो स्कूल एलसी में अपलोड नहीं कर सकता। पासपोर्ट, <laughs> देश प्रेमी है, अभी तक तो बाहर गए भी नहीं है, ना सोचा है जाने का। बर्थ सर्टिफिकेट, यस मेरे पास बर्थ सर्टिफिकेट यहाँ पर है जिसमें एड्रेस लिखा है जहाँ पर मैं पैदा हुआ था। अब जहाँ पर पैदा हुआ था एड्रेस उसका लिखा है, इंडियन यहाँ पे थप्पे वप्पे लगे हुए हैं। सो यस, बर्थ सर्टिफिकेट मेरा यही हो जाता है। सो अभी आप कंपेयर करके देखो डॉक्यूमेंट्स की वीडियो से, मैंने आपको एग्जैक्टली यही चीज़ बोली थी, है ना। टेक स्क्रीनशॉट उसका थंबनेल है। तो मैंने आपको कहा था हर चीज़ के आपके पास ऑप्शंस है, राइट। अभी ये डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे डालने हैं। वापस से मैक्सिमम फाइल साइज इतनी है, फाइल अलाउ पीडीएफ है, जेपीजी है एंड ऑल सब स्टफ है। तो मैं सजेशन दूंगा पीडीएफ बनाओ, पीडीएफ थोड़ा सा बेहतर होता है। ऐसा कुछ भी नहीं है आपके ऊपर है, बट मैं पीडीएफ प्रेफर करता हूँ। बट थोड़ा टाइम लगेगा हर एक का पीडीएफ बनाने में, मतलब क्योंकि आपको इंडिविजुअल अपलोड करना है तो जेपीजी ईजी पड़ेगा। ओके चलिए, एंड फाइनली अगर आप यहाँ से भी आगे बढ़ेंगे तो आपको यहाँ पे फीस का ऑप्शन आता है। चलिए यहाँ पर अभी हम कुछ ना कुछ अपलोड कर देते हैं। ओके, क्या अपलोड करें? <laughs> चलिए ब्रांड लोगो अपलोड कर देते हैं। लोगो तो नहीं है बट स्टिल चलो कर देते हैं कुछ भी अपलोड, देखते हैं क्या होता है एग्जैक्टली। क्योंकि वही होता है स्टूडेंट्स को कैसा रहता है ना, एक बार वो देखते हैं, अभी आप लोगों का फोटो अपलोड नहीं कर सकता हूँ, चलो थंबनेल ही अपलोड करता हूँ। तो स्टूडेंट्स को कैसे होता है, एक बार देखते हैं तो फिर कॉन्फिडेंस आता है कि चलो इधर ऐसा हो रहा है तो ऐसा हो भी सकता है। चलिए, है ना। सो यही आप लोगों के साथ वाला फ़ोटो हर जगह अपलोड करते जाते हैं एंड देखते हैं फ़ीस के में कैसा ऑप्शन है, क्योंकि फ़ीस हमें नहीं भरनी है, राइट। फ़ीस हमें कोई भरनी नहीं है यहाँ पे, तो वैसे भी कुछ टेंशन एज सच नहीं है। हाँ, फीस किसको भरनी है, जिन्होंने सिर्फ जे डबल ई के थ्रू अप्लाई किया है, सो उन लोगों को यहाँ पे फीस भरनी है, हम लोगों को फीस वैसे भी नहीं भरनी। और सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो, है ना। <laughs> नहीं किया है कर लो, जस्ट एक रिमाइंडर। <laughs> दम नहीं दे रहा हूँ, <laughs> जस्ट बोल रहा हूँ, नहीं किया है तो कर लो, एक महीना और आपके साथ ही रहेंगे। और बैचेस इंजीनियरिंग की अपनी चल रही हैं, ओके, मोस्ट वेलकम. अभी तक फेज़ वन ही चल रहा है तो फीस भी वही है, ज्वाइन भी कर सकते हो। चलिए सो अभी देखते हैं फाइनली यहाँ पर क्या होता है। सब चीज़ें मैंने भर दी, save and proceed. So 800 0 and nil, save and proceed. अब सेव एंड प्रोसीड यहाँ पर मैं नहीं करूँगा, सेव एंड प्रोसीड करूँगा तो सारी डिटेल्स आ जाएंगी, सारी डिटेल्स आ जाएंगी और वो एक बार बस लास्ट चेक करने को मिलेगा। जितना मेरा अंदाज़ा है हो सकता है नहीं मिले, सेव एंड प्रोसीड करूँ सबमिट हो जाए, बट स्टिल मैं अभी तो उसको नहीं करूँगा क्योंकि सी ई टी सेल वाले डर जाएंगे, <laughs> बोलेंगे ये कौन पागल आदमी है, <laughs> है ना, पूरा डेटा मेरा पहुंच जाएगा। तो मैं यहाँ पर सेफली बैक बटन दबा दूंगा।
ओके, सो यही था हमारा पूरा का पूरा प्रोसेस। मैं डिलीट कर दूँ, ओके, <laughs> पता चला बैन कर दें वो लोग मुझे, <laughs> बोलेंगे पढ़ा लिखा नहीं है लगता है, है ना। सो बेसिकली सब मैं डिलीट कर देता हूँ। सो यही था हमारा सारा का सारा प्रोसेस, यही सब चीज़ें थी आपके रजिस्ट्रेशन इंजीनियरिंग फॉर्म में। मैंने जितना मैक्सिमम नॉलेज पॉसिबल था देने की संपूर्ण कोशिश की, बाकी तो बाकी चीज़ें Engineering Counselling की जो playlist है उसमें ऑलरेडी अवेलेबल हैं। Wish you the best. Subscribe करें इस चैनल को। इंजीनियरिंग की सारी बैचेस सारी यूनिवर्सिटीज़ की लॉन्च भी हो चुकी हैं, स्टार्ट भी हो चुकी हैं। 17 नवंबर जब तक आपका कॉलेज खुलेगा 50% सिलेबस इंजीनियरिंग फिजिक्स, इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का हो चुका रहेगा। मुंबई यूनिवर्सिटी, पुणे यूनिवर्सिटी के लिए 100% कोर्सेस हैं with 100% syllabus. Shivaji university, Nagpur university and, uh, Kolhapur, uh, Amravati university के स्टूडेंट्स पुणे के कॉम्बो में एनरोल हो सकते हैं। एक सब्जेक्ट पूरा सेम है, दूसरा सब्जेक्ट आधे से ज़्यादा सेम है। Wish you the best, all the best. अब ये फॉर्म भरने के बाद जितना भी भरते हो उसके बाद एफसी में जाना, एफसी कहाँ से जाना है मैंने बता दिया, एंड दैट्स इट। फिर वहाँ से देख लेना एफसी में क्या बोलते हैं, कैसा बोलते हैं। नेक्स्ट वीडियो आएगी हमारी थोड़े दिनों के गैप के बाद, क्योंकि अब आप पहले वीडियोस यहाँ पर अच्छे से फॉर्म भरो एंड then हम वापस से रिकंटिन्यू करेंगे। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।